हाय दोस्तों, कैसे आप लोग? आज मैं कुर्ता वही पहना है क्योंकि अब आप कहोगे खुशखबरी क्या है। खुशखबरी एक तो दे चुका हूँ मैं आज, है ना। दूसरी खुशखबरी क्या है, खबरी है या <laughs> खुशखबरी है ये मुझे भी नहीं पता, पर आपको बताने जा रहा हूँ। और एक एक आपको टिप भी देने जा रहा हूँ कि अभी एक नया टेस्ट आ गया, antigen टेस्ट, ठीक है। पहले तो R T P C R था, जिसमें से कि प्रॉब्लम ये हो रही थी कि 30 परसेंट केसेस में फॉल्स नेगेटिव आ रहा था, लेकिन अब एक नया टेस्ट आया है antigen टेस्ट, जिसको बोल रहे हैं कोविड antigen टेस्ट, जिसकी जो भी सैंपल वहीं से नाक से लिया जाता है और उसकी रिपोर्ट आधे घंटे में आ जाती है, जबकि कोविड pcr की रिपोर्ट एक आम आदमी को एक दिन के बाद ही मिलती है, आम आदमी को एक दिन के बाद मिलती है, है ना। हालाँकि उसको करने में पाँच छः घंटे लगते हैं, लेकिन सैंपल लाना, कलेक्ट करना, तो इस तरह से उसको एक दिन के बाद रिपोर्ट आ रही है। तो लेकिन अब हम कौन सा टेस्ट कराएं, लोगों में ये कन्फ्यूज़न है। antigen टेस्ट अभी हर जगह अवेलेबल नहीं है, आज से या कल से शायद हर जगह प्राइवेट लैब में भी अवेलेबल हो जाएगा और इंडिया में भी बाकी जगह पे अवेलेबल होना शुरू हो जाएगा जहाँ जहाँ पे ज़्यादा पेशेंट्स हैं। तो <clears throat> कौन सा टेस्ट कराएं, antigen टेस्ट कराएं या pcr टेस्ट कराएं? देखो, antigen टेस्ट जो है वो भी सैंपल नाक से लिया जाएगा, लेकिन उस antigen टेस्ट की ये खास बात है कि उसका रिजल्ट अगर पॉजिटिव आ जाता है तो ये मान के चलिएगा कि वो हंड्रेड परसेंट ठीक है, वहाँ पे फॉल्स पॉजिटिव की गुंजाइश बिल्कुल भी नहीं है। अगर antigen टेस्ट पॉजिटिव आ गया तो समझ लो आपको हंड्रेड परसेंट आपको कोविड है, इसमें कोई भी गुंजाइश नहीं है रिपोर्ट गलत आने की। ये इतना स्पेसिफिक टेस्ट है, नाइन्टी परसेंट से ऊपर स्पेसिफिसिटी है इस टेस्ट की। यानी कि अगर ये पॉजिटिव आ जाता है तो आप ये मान के चलो कि इसमें गुंजाइश कम है, ये टेस्ट गलत होगा और आपको कोविड है। तो एक फ़ायदा ये हुआ कि टेस्ट सस्ता है, हालांकि सरकारी डिस्पेंसरी में दिल्ली में फ्री में किया जा रहा है, लेकिन प्राइवेट में शायद साढ़े चार सौ रुपये का टेस्ट होगा। नंबर वन सस्ता टेस्ट है, नंबर टू रिपोर्ट जल्दी आ जाती है, तो हम जल्दी रिपोर्ट आ जाएगी तो हम ज़्यादा लोगों को बचा सकते हैं, क्योंकि अगर ठीक टाइम पे हमें पता चल जाए इसका तो उससे बहुत फ़र्क पड़ता है, क्योंकि पेशेंट कई बार इतनी लेट आते हैं कि हमें पता ही नहीं चलता है, क्योंकि तब तक कहानी हो चुकी होती है। तो एक तो जल्दी रिपोर्ट आएगी, दूसरा सस्ता है, ठीक है। तो दो इसके बेनिफिट हैं। लेकिन प्रॉब्लम कब आएगी? प्रॉब्लम तब आएगी अगर ये नेगेटिव आ जाता है तो इसकी गारंटी नहीं है। पॉजिटिव आने पे हंड्रेड परसेंट रिजल्ट आप मान के चलो कि ये ठीक आएगा, लेकिन नेगेटिव आने पे प्रॉब्लम ये है कि इसकी गारंटी नहीं है, नेगेटिव है कि सचमुच नेगेटिव है या नहीं है। इसके लिए फिर आपको R T P C R test कराना पड़ेगा। तो अब आप कंफ्यूज होंगे कि पहले कौन सा कराएं, कि भाई अब पहले ये भी कराएं, पहले वो भी कराएं। देखो दोस्तों, सच बात बताऊं आपको, मैं ये मान के चलता हूँ, पहली चीज़, अगर आपकी मान लो पूरी फैमिली को हो गया है, आपको डाउट है कि मेरी पूरी फैमिली को हो गया है, तो और आप ये भी चाहते हो कि पैसे भी कम खर्च हो, हमारी जेब में पैसे भी नहीं है, अगर आपको पैसों की प्रॉब्लम है नंबर वन, ठीक है, और पूरी फैमिली का कराना है तो बेटर है antigen टेस्ट कराएं। क्यों? क्योंकि ठीक है, मैं मानता हूँ कि कुछ पेशेंट में नेगेटिव आ जाएगा तो फिर आपको R T P C R भी कराना पड़ेगा, लेकिन अगर फाइनेंशियल प्रॉब्लम है तो बेटर है एक antigen टेस्ट कराएँ। सरकारी डिस्पेंसरी में निःशुल्क हो रहा है दिल्ली में और वैसे साढ़े चार सौ रुपये का सिर्फ टेस्ट है। हालांकि R T P C R भी सस्ता हो गया है, अब करीब चौबीस सौ या तेईस सौ रुपये का हो गया दिल्ली में, बाकी जगह भी शायद सस्ता हो गया। तो इस टेस्ट का, antigen के टेस्ट का फ़ायदा यही है कि सस्ता है, जल्दी रिपोर्ट आ जाती है, लेकिन अगर नेगेटिव आ गया तो आपको R T P C R भी कराना पड़ेगा। तो अब सवाल यही है कि पहले कौन सा टेस्ट कराएं। पहले मेरे ख्याल से दोनों टेस्ट कराएं, उसका कारण है दोनों टेस्ट अगर आप अफोर्ड कर सकते हैं तो आप दोनों टेस्ट कराएं। उसका रीज़न बताता हूँ क्यों। दोनों की टेस्ट की अलग अलग वैल्यू है, इसीलिए कह रहा हूँ अगर आप अफोर्ड कर सकते हैं दोनों टेस्ट कराएं, अफोर्ड नहीं कर सकते हैं पहले antigen कराएं फिर pcr कराएं। दोनों टेस्ट एक साथ कराने का फ़ायदा ये है कि क्योंकि जो pcr टेस्ट है वहाँ पे नेगेटिव आने के चांसेस तीस परसेंट केसेस में गलत रिपोर्ट आती है, जहाँ पे कि पेशेंट को और फॉल्स पॉजिटिव भी हैं, फॉल्स नेगेटिव भी हैं। R T P C R के साथ ये प्रॉब्लम है कि वहाँ फॉल्स पॉजिटिव भी आते हैं, फॉल्स नेगेटिव भी आते हैं। तो अगर आपका R T P C R भी टेस्ट पॉजिटिव आ गया और antigen टेस्ट भी पॉजिटिव आ गया तो हंड्रेड परसेंट आप ठीक हो गए। लेकिन अगर मान लो, क्योंकि प्रॉब्लम antigen टेस्ट के साथ ये है कि अगर नेगेटिव आ गया तो गारंटी नहीं है, तो इसीलिए R T P C R कराना ज़रूरी है। हो सकता है antigen टेस्ट में ना आए तो R T P C R में पॉजिटिव आ जाए। तो कुल मिला के आप काफ़ी ज़्यादा श्योर हो जाते हो अगर आप दोनों टेस्ट एक साथ कराते हो, और एक टेस्ट की रिपोर्ट आपको जल्दी मिल जाएगी। अगर वो पॉजिटिव आ जाता है antigen टेस्ट फिर तो हंड्रेड परसेंट कन्फर्म है, ठीक है, फिर तो कन्फर्म है। तो आप अगर ये चाहते हैं कि मेरे कुछ पैसे बच जाएं तो R T P C R करा लें सुबह। अगर आपकी दोपहर तक रिपोर्ट आ जाती है, दो तीन घंटे में आपको रिपोर्ट या आधे घंटे में मिल जाती है। अगर पॉजिटिव आ जाता है कुछ मत कराएं, R T P C R मत कराएं, लेकिन अगर ये नेगेटिव आता है तो R T P C R भी कराएं। अच्छी, सबसे अच्छी अप्रोच यही है कि पहले antigen टेस्ट कराएं, उसकी रिपोर्ट का वेट करें, पॉजिटिव आ गया कुछ नहीं करना है, नेगेटिव आ गया तो R T P C R भी करना है। तो ये था एक छोटा सा टॉपिक। और यस, क्या बोलूँ यार, हालात कुछ ऐसे हैं कि खुश रहना पड़ता है और खुश रह के टॉपिक बनाना पड़ता है मुझे। अंदर से हालात मुझे ही पता हैं कैसे हैं, कितने डॉक्टर्स की डेथ हो गई हैं। एक डॉक्टर की कल डेथ हुई असीम गुप्ता की, और एक दूसरे डॉक्टर जो हैं डॉक्टर गोस्वामी, हमारे लखनऊ के किंग जॉर्ज मेडिकल कॉलेज के जो ऑर्थोपेडिक सर्जन थे, वो भी क्रिटिकल कंडीशन में एडमिट हैं गंगाराम में। उनको भी प्लाज्मा थेरेपी की ज़रूरत है, प्लाज्मा मांगा जा रहा है, ढूंढा जा रहा है। और एक और डॉक्टर शायद उनकी डेथ हुई है आज, कल सॉरी एक हफ़्ता पहले, हमारे उत्तम नगर एरिया में। तो मैं नाम तो नहीं बताऊंगा, लेकिन हालात चिंताजनक है, नो डाउट। हर्ड इम्यूनिटी तो डेवलप हो जाएगी। और एक चीज़ मैं और आपको बताना चाहता हूँ कि अभी जो टेस्ट हुआ antigen टेस्ट, तो ये पाया गया सौ लोगों में से अगर टेस्ट कराया गया तो साढ़े सात प्रतिशत लोगों में पॉजिटिव आया। इसका मतलब क्या हमारे देश की जनता हमारे साढ़े सात परसेंट तक पॉजिटिव हो गई है। मुझे लगता है कि बहुत सारे लोग ऐसे भी होंगे जो टेस्ट नहीं करा रहे हैं। तो मैं ये मान के चल रहा हूँ शायद हमारे दिल्ली में एटलीस्ट 10 से 15 परसेंट तो पॉजिटिव हो चुके होंगे, इसमें मुझे नहीं लगता कोई डाउट होगा। तो लेकिन हमें अगर हर्ड इम्यूनिटी तक पहुंचना है तो 60 परसेंट तक पॉजिटिव होना चाहिए, तब जाके हर्ड इम्यूनिटी डेवलप होगी, तब जाके इस वायरस का अंत होगा। लेकिन तब तक पहुंचने में, उस हर्ड इम्यूनिटी तक पहुंचने में काफ़ी लोगों की ये बलि लेकर जाएगा, किस किस की बलि लेकर जाएगा, बस यही चिंताजनक बात है। डेथ रेट कम होना चाहिए, हर्ड इम्यूनिटी डेवलप होनी चाहिए। हर्ड इम्यूनिटी वो इम्यूनिटी होती है जब वायरस 60 परसेंट पॉपुलेशन को हो जाता है तो अपने आप एक ऐसी इम्यूनिटी हमारे अंदर प्रति, प्रतिरोधक क्षमता बन जाती है जिसकी वजह से हम किसी को फैला नहीं सकते और हमें भी नहीं हो सकता। लेकिन वहाँ तक फैलने के दौरान ये कई लोगों को ऊपर लेके चला जाता है, आपके माँ बाप को, अपने भाई को या आपके रिश्तेदारों को, डॉक्टर्स को, किसी को भी लेके जा सकता है और लोग जा रहे हैं और जा चुके हैं। तो हर्ड इम्यूनिटी तो डेवलप होगी, लेकिन अगर उसके साथ डेथ रेट कम से कम रहे तो मानूंगा कि यार हाँ हमने कुछ अचीव करा है। और जो नई मेडिसिन आई हैं, मुझे उम्मीद है कि शायद ये डेथ रेट अब कम होने वाला है। बाय दोस्तों, thank you very much. और प्रे करता हूँ कि आप लोगों को भी ये वायरस ना हो, किसी को भी ना हो। प्रे तो कर सकता हूँ ना, पॉजिटिव तो रहना पड़ता है दोस्तों, क्या करें। Bye, thank you very much, bye.